Welcome to Red Tech channel, a new way to learn.
तो आज हम BASIC PHYSICS में पढ़ेंगे x-ray intensity and mAs। Last videos थी x-ray spectrum के बारे में। You can watch the video, the link is given in the description. So let's begin. X-ray intensity and mAs। अब जो इंटेंसिटी होती है x-ray beam की, वो नंबर ऑफ जो एक्सरे प्रोड्यूस हुए हैं उससे रिलेट करती है। मतलब कि एक्सरे जब रिलेट हो, एक्सरे जब प्रोड्यूस होते हैं तो उसका कनेक्शन होता है हमारा नंबर ऑफ फोटोन से। जो हमारे नंबर ऑफ एक्सरे फोटोन हैं वो अगर डबल होंगे तो x-ray intensity भी डबल होगी। अब जो हमारा x-ray intensity है उसको मेज़र किया जाता है एयर कर्मा से, टर्म किया जाता है एयर कर्मा। उसके बाद हम समझते हैं जो हमारा x-ray intensity है, x-ray beam की इंटेंसिटी है, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है ट्यूब करंट के। मतलब कि अगर हमने करंट को डबल किया है तो x-ray beam intensity भी डबल होगी। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल में यही होता है कि अगर एक चीज़ डबल होगी तो दूसरी भी डबल होगी। सेम केस हमारा x-ray beam intensity से रिलेट करके एक्सपोजर टाइम से होता है, वो भी उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। एक्सपोजर टाइम क्या है? एक्सपोजर टाइम वो टाइम है कि जितने टाइम में, जितने टोटल टाइम में जो करंट है वो फ्लो किया है across the x-ray tube. X-ray tube में जो टोटल टाइम में करंट फ्लो किया है उसको हम बोलते हैं एक्सपोजर टाइम। इसमें भी x-ray beam intensity directly proportional है एक्सपोजर टाइम के। फिर आता है हमारा mAs। mAs की फुल फॉर्म होती है मिली एम्पियर सेकेंड। जो मिल-, हमारा mAs है वो होता है product of tube current and exposure time. जो हमारा ट्यूब करंट है उसको हम मिली एम्पियर से डिनोट करते हैं और एक्सपोजर टाइम को सेकंड्स में, इसलिए इसको कहते हैं mAs, milli ampere second. उसके बाद आता है हमारा यही कि जो हमारा mAs है वो भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है x-ray beam intensity के, सेम एज यूजुअल कि अगर x-ray beam intensity double होगी तो उसका करंट भी डबल होगा। अब हमने ये जान लिया कि जो mAs है वो x-ray beam intensity से अफेक्ट करता है, जैसे कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, डबल करता है तो डबल होगा। अब जो हमारा energy spectrum जो हमने लास्ट टॉपिक पढ़ा था mAs से, उस पर कोई चेंज नहीं होता, ये हमें पता होना चाहिए, क्योंकि जो चेंज इन mAs है उसका कोई भी इफेक्ट एवरेज एक्सरे फोटॉन्स पे नहीं पड़ता है, इसलिए energy spectrum में भी इससे कोई चेंज नहीं आता।
और इसके ही आधार पे जो हमारा एवरेज या एवरेज एक्सरे फोटॉन्स है, मैक्सिमम एक्सरे फोटॉन्स, इन दोनों पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता mAs का। जो हमारा मैक्सिमम एक्सरे फोटोन है वो डिटरमाइंड होता है एक्सरे ट्यूब वोल्टेज के। तो हमें ये ध्यान रखना है कि जो एक्सरे ट्यूब, अ, का वोल्टेज है वो एक्सरे फोटॉन्स एनर्जी को इफेक्ट करता है, बट mAs नहीं। So that's all for this video. Do subscribe if you like and thanks for watching.